Team India ने T20 world cup की प्लानिंग शुरू कर दी है। 30 खिलाड़ियों पर अब नजर रखी जाएगी और इन 30 खिलाड़ियों के पूल में हर एक खिलाड़ी का वर्कलोड तक मैनेज किया जाएगा। वो कौन से 30 खिलाड़ी होंगे ये भी एक बात है और नजर रखी कहां जाएगी ये भी देखने वाली बात है। और कहा तो ये भी जा रहा है कि Virat Kohli और Rohit Sharma इन दोनों से भी बातचीत करने के लिए चीफ सिलेक्टर कौन है? कई सारे हैं क्योंकि कमेटी होती है। वो कमेटी के कुछ मेंबर साउथ अफ्रीका भी जा सकते हैं। क्यों? क्योंकि वहां पर Rohit Sharma और Virat Kohli हैं। इन दोनों से बातचीत की जाएगी और कहा जाएगा भैया देखो अफगानिस्तान का स्क्वाड हमें निकालना है तो जल्दी बताओ, फाइनल करो अगर तुमको खेलना है कि नहीं खेलना है, और खेलना है तो कैसे खेलोगे, क्योंकि T20 सीरीज आखिरी है वर्ल्ड कप से पहले, उसके बाद वरना फिर IPL के भरोसे रह जाओगे और फिर तो क्या होगा भैया, ऊपर वाला जाने। मैं आगे बढ़ता हूं। इंडियन क्रिकेट टीम के लिए साल 2024 काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि T20 world cup इस साल खेला जाएगा और ओडीआई वर्ल्ड कप हम, हम अभी हार के आ रहे हैं। ऐसे में जो आईसीसी ट्रॉफी का सूखा है उसको खत्म करने का मौका एक बार फिर से एक और साल हमें दे रहा है और उम्मीद है कि 2007 में T20 world cup जो हमने जीता था, हम ओडीआई वर्ल्ड कप हार के जीते थे और इस बार भी T20 चैंपियन बन जाएं क्योंकि भैया ओडीआई तो हार चुके हैं। इस बार Team India की कोशिश रहेगी कि ये खिताबी सूखे को खत्म करके वेस्टइंडीज और अमेरिका में अपना परचम लहराया जाए। अजीत अगरकर की जो सिलेक्शन कमेटी है, इस कमेटी ने प्लानिंग भी शुरू कर दी है। सिलेक्शन कमेटी अब 30 खिलाड़ियों पर नजर रखेगी। इस वर्ल्ड कप के लिए इंडियन सिलेक्शन कमेटी काफी माथापच्ची कर रही है क्योंकि वो बिल्कुल रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, बिल्कुल भी। और ये भी है कि Virat Kohli और Rohit Sharma भी तैयार हैं। हालांकि बातचीत अभी और पूरे, अ, कंप्लीट है, कहते हैं ना ऑफिशियली वो अनाउंसमेंट नहीं हुई है। बाकी दोनों T20 world cup खेलने के लिए भी तैयार। और हमने देखा था कि किस तरह से Virat Kohli T20 में खेलते हैं। आप बिल्कुल नहीं कह सकते कि अभी उनको T20 से रेस्ट देना चाहिए, ये खैर अभी बिल्कुल सही बात नहीं है। लेकिन मेजर जो लीग है, मेजर जो टूर्नामेंट है, मेजर जो मैचेस हैं वर्ल्ड कप से पहले, वो IPL में खेले जाएंगे। ऐसे में सिलेक्शन कमेटी की नजरें इस दौरान IPL में भी रहने वाली हैं। एक मीडिया रिपोर्ट की माने तो सिलेक्शन कमेटी ने 30 खिलाड़ियों को सिलेक्ट कर लिया और इन पर ही IPL के दौरान नजर रखी जाएगी। माना जा रहा है कि इन 30 खिलाड़ियों में से ही अगले T20 world cup की टीम तैयार की जाएगी। IPL में खिलाड़ियों की फॉर्म उनके फ्यूचर को तय करेगी। अगर फॉर्म खराब होती है तो खिलाड़ी आउट हो जाएंगे और अच्छी होती है तो वो टीम में आने के दावेदार बन जाएंगे। इसके अलावा सिलेक्शन कमेटी की नजरें 11 जनवरी से होने वाली अफगानिस्तान T20 सीरीज पर तो ऑलरेडी है ही, क्योंकि वो आखिरी इंटरनेशनल सीरीज है कि घर पर खेली जाएगी। सिलेक्शन कमेटी IPL के परफॉर्मेंस पे के बेसिस पर भी T20 टीम का सिलेक्शन कर सकती है, ऐसा माना जा रहा है। अजीत अगरकर ने क्लियरली कह दिया कि भैया हम सब पर नजर रखेंगे जो हमारे पूल में है। 21 में यूएई में खेले जा रहे T20 world cup खेला गया था, उसमें कई खिलाड़ी सिर्फ IPL के परफॉर्मेंस के दम पर ही टीम में आए थे। इनमें एक नाम वरुण चक्रवर्ती का भी था। उनके अलावा लेग स्पिनर राहुल चहर भी टीम में आए थे, लेकिन इन दोनों ने कोई इंपैक्ट नहीं छोड़ा था। ऐसे में अब ये देखने वाली बात होगी कि क्या आईपीएल से इस बार भी खिलाड़ी उठाए जाएंगे, क्योंकि रिंकू सिंह पर नजरें रहेंगी जिन्होंने इंटरनेशनल Cricket में भी काफी ज्यादा इंप्रेस किया अपने फिनिशिंग स्किल्स से। इसके अलावा जितेश शर्मा, तिलक वर्मा, इन जैसे ये नाम भी हैं। संजू सैमसन पर भी उम्मीद करूंगा कि टीम नजर रखे। इसके अलावा यूजी चहल है मेरी लिस्ट में, कई सारे खिलाड़ी हैं उस लिस्ट पर अलग से बात करेंगे। आपको क्या लगता है वो कौन से खिलाड़ी हैं जिन पर नजर रखेगी BCCI और जो वर्ल्ड कप की दावेदारी पेश कर सकते हैं, मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो लाइक और शेयर जरूर करें, जाते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं।